नमस्कार मित्रों, प्रॉफिट 666 चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको एक अत्यन्त दुरलब भविश्य ज्यान तंत्रक के बारे में बताने जा रही हूँ। जिससे आप किसी भी विमार व्यक्ति के मौत के समय के बारे में जान सकते हो। याने कि बहव व्यक्ति की मौत नजदिक के भविश्य काल में होने वाली है या उसके मौत के लिए काफी समय बचा है। इस मंत्र सिद्धी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो में आगे बताए मंत्र का एक रुद्राक्ष जाप माला से ग्यारा सो बार जाप करने से मंत्र पर सिद्धी प्राप्त होती है। सिद्धी साधना के लिए किसी भी शुभमूरत की अवशक्ता नहीं है और इसे किसी भी दिन किया जा सकता है। लेकिन याद रहे कि इस मंत्र का जाप आपको लगातार करना है। भविश्य ग्यान मंत्र इस प्रकार से है। ओम नमो बाहूली माहा बाहूली अमुकस्य शुभा शुभम कथय स्वाहा। मैं आपको यह मंत्र वापस सुनाने जा रहे हूँ। कुरुपया ध्यान से सुनीए। ओम नमो बाहूली माहा बाहूली अमुकस्य शुभा शुभम कथय स्वाहा। सिद्धी प्राप्त करने के बाद आपको बिमार व्यक्ति के लंबाई जितना एक सफेद रंग का कपड़ा या धागा लेना है। और सवेरे सुर्यदोय के समय उस कपड़े या धागे को अपने धाहिने हाथ में लेकर सुर्य की तरफ मुह करके इस मंत्र का साथ बार जाप करना है। मंत्र का जाप करते वक्त मंत्र में दिये गए अमुकस्य शब्द पर बिमार व्यक्ति का नाम लेना है। फिर उस मंत्र अभी मंत्रित सफेद कपड़े या धागे को बिमार व्यक्ति के सर के नजदीक रखना है। दुसरे दिन सवेरे उस सफेद कपड़े या धागे को लेकर उसकी लंबाई गिन्नी है अगर वह कपड़ा या धागा लंबाई में छोटा हो गया है तो बिमार व्यक्ति की मौत नजदिक के काल में हो सकती है अगर उस मंत्र अभिमंत्रित कपड़े या धागे को लंबाई में कुछ फरक नहीं पड़ा है तो इसका मतलब यह है कि उस व्यक्ति के मौत के लिए काफी समय शेश है मित्रो अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कुरुपया सेस्क्राइब करना मत भूलिए प्रभू सबका कल्यान करेंगे